आफलाइन मा चाहिए पांचवी कक्षा के चातरों से बात करने के बाद शिक्षक ने उन्हें एक निबंध लिखने को दिया कि कैसी मा पसंद करते हैं सभी ने अपनी मा की प्रशंसा करते हुए विवरेंड लिखना शुरू कर दिया उनमें से एक चातर ने निबंध पाट का शिर्शक लिखा आफलाइन मा मुझे मा चाहिए पर मुझे आफलाइन चाहिए मुझे एक अनपर मा चाहिए जो मुबाइल का इस्तिमाल करना नहीं जानती हो लेकिन मेरे साथ हर जगे जाने को तयार और आतुर हो मैं नहीं चाहता कि मा जीन्स और टीशर्ट पहने बलकि छोटू की मा की तरह साड़ी पहने मुझे एक ऐसी मा चाहिए जो बच्चे की तरह गोद में सिर रख कर मुझे सुला सके मुझे मा चाहिए लेकिन आफलाइन उसके पास मैं और मेरे पिताजी के लिए मुबाइल के तुलना में अधिक समय होगा आफलाइन मा हो तो पिताजी से जगड़ा नहीं होगा जब मैं शाम को सोने जाऊंगा तो वीडियो गेम खेलने की बजाए वो मुझे एक कहानी सुना कर सुलाएगी माँ आप आफलाइन पिजा ओर्डर मत कीजिए घर पर कुछ भी बनाईए पापा और मैं मज़े से काएंगे मुझे बस आफलाइन मा चाहिए इतना पढ़ने के बाद पूरी क्लास में मौनिटर के रोने की आवास सुनाई दी हरे एक छातर और क्लास टीचर की आँखों से आँसु बह रहे थे माँ मौडर्ण रहो लेकिन अपने बच्चों के बच्चपन का ख्याल रखो मुबाइल की आवास की वज़े से इसे दूर मत करो ये बच्चपन कभी वापस नहीं आएगा